डियर स्टूडेंट्स, आपका अपने YouTube channel Nsmart Class में स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है class 8 NCERT math, जिसके अंतर्गत अध्याय 2 का जो है तो प्रश्नावली 2.2 का क्वेश्चन 10 से लेकर के क्वेश्चन 12 तक के सभी प्रश्नों को हल करेंगे। तो आपके सामने जो है तो ये प्रश्न दिया गया है, किसी कक्षा में बालक और बालिकाओं के संख्याओं में अनुपात 7:5 है। यदि बालकों की संख्या बालिकाओं की संख्या से 8 अधिक है तो कक्षा में कुल कितने विद्यार्थी हैं। प्रश्न को थोड़ा अच्छे से समझिए। दिया गया है कि कक्षा में बालक और बालिकाओं की संख्याओं में जो अनुपात है तो कितना है, 7 और 5 का जो है तो अनुपात है। यदि बालकों की संख्या बालिकाओं की संख्या से, समझने वाली बात यही है कि बालकों की संख्या बालिकाओं की संख्या से 8 अधिक है, बालकों की संख्या बालिकाओं की संख्या से 8 अधिक हो रही है। सो बालिकाओं की संख्या को यहाँ क्या मानना पड़ेगा, चर मानना पड़ेगा, और बालकों की संख्या को जो है तो उस चर से जो मैंने मतलब माना है उसमें से 8 जो है तो क्या कर देंगे, जोड़ देंगे, तो बालकों की संख्या जो है तो प्राप्त हो जाएगी। सबसे पहले हम लिखते हैं कि माना बालिकाओं की बालिकाओं की संख्या x है। मान लिए कि बालिकाओं की संख्या कितनी है, x है, तब बालकों की संख्या, बालकों की संख्या देखिए कितना हो जाएगा बराबर, यहाँ दिया है कि बालिकाओं की संख्या से 8 अधिक, तो बालिकाओं की संख्या यस, यक्स है, यहाँ हम लिख देंगे बालिकाओं की संख्या प्लस 8, इससे 8 अधिक है तो बालिकाओं की संख्या यक्स है प्लस 8, ये हो जाएगा जो तो बालकों की संख्या यक्स प्लस 8 हो जाएगा। अब दिया है कि बालक और बालिकाओं की संख्याओं में अनुपात 7:5 है। क्या दिया है, बालक और बालिकाओं की संख्याओं में 7:5 का जो है तो अनुपात है। तो यहाँ लिखेंगे बालक और बालिकाओं, बालिकाओं की संख्या में अनुपात, यहाँ प्रश्नानुसार लिख लीजिए क्योंकि प्रश्न के अकॉर्डिंग जो है तो कर रहे हैं, प्रश्नानुसार प्रश्नानुसार। तो बालक और बालिकाओं की संख्या में अनुपात जो है तो कितने का है, सात अनुपात जो है तो पाँच, मतलब सात बटे पाँच। अनुपात के चिन्ह को जो है तो बटे में लिखा जाता है। तो इस तरह हो गया। तो इनमें हम अनुपात कर देते हैं बालक और बालिकाओं की संख्या में अनुपात। तो सबसे पहले बालक का नाम आया तो मतलब बालक जो है तो बालक को, बालकों की संख्या जो है तो ऊपर लिखेंगे, x प्लस आठ हो जाएगी। और बालिकाओं की संख्या, ये पहले बालक फिर बालिकाओं, तो पाँच। तो इसका मतलब ये है कि बालिकाओं की संख्या को जो है तो नीचे लिखेंगे, x बराबर कितना है सात बटे पाँच। ये बालकों की संख्या और ये बालिकाओं की संख्या। तो इनमें अनुपात कितने का, सात बटे पाँच का था, तो मैंने इसको लिख दिया। अब इसको जो है तो वच गुणन विधि से जो है तो आप इसको गुणा कर दीजिए, तिर्यक गुणा। तो इसका इसमें हो जाएगा, इसका इसमें हो जाएगा। तो सात का हम यक्स में करेंगे तो सात यक्स हो जाएगा, पाँच का इस पूरे में कर देंगे तो यक्स प्लस आठ हो जाएगा ऐसे। तो यहाँ हो जाएगा देखिए प्लाइज सात यक्स बराबर, ये ब्रैकेट हटाएंगे तो पाँच का गुणा होगा, पाँच का पहले यक्स में तो पाँच यक्स हो गया, और प्लस पाँच का आठ में करेंगे तो चालीस हो जाएगा। तो सात यक्स ये प्लस में है, देखिए प्लस पाँच यक्स है, इसको पक्षांतरित करेंगे इधर लाएंगे तो माइनस में हो जाएगा। बताया था कि पक्षांतरित करने पर जो है तो चिन्ह जो है तो बदल जाते हैं, और ये चालीस ही है। इसको मैंने ऐसे लिख दिया। अब देखिए सात एक्स में पाँच एक्स घटाएंगे तो कितना आएगा, दो एक्स, तो बराबर चालीस, तो एक्स बराबर आ जाएगा चालीस बटे दो, तो कितना आ जाएगा एक्स बराबर बीस। ये जो है तो किसकी संख्या आ गई, एक्स जो है तो हम बालिकाओं की संख्या माने थे, तो बालिकाओं की संख्या कितनी आ गई, एक्स आ गई। तो यहाँ हम लिख देंगे बालिकाओं, अतः करके लिख सकते हैं, बालिकाओं की संख्या बराबर यक्स बराबर लिख सकते हैं, यक्स बराबर बीस। बालिकाओं की संख्या यक्स बराबर कितने लिख दिए, बीस, और बालकों की संख्या बालकों की संख्या कितनी थी, यक्स प्लस आठ। तो यक्स प्लस आठ बराबर यक्स कितना आया है, बीस। बीस में हम आठ क्या कर देंगे, जोड़ देंगे तो बीस और आठ अट्ठाईस आ जाएगा। अब यहाँ बोला क्या था कि कक्षा में कुल कितने विद्यार्थी हैं, तो कुल विद्यार्थी मतलब बालकों की संख्या और बालिकाओं की संख्या को टोटल कर देंगे, जोड़ देंगे उसको, तो वो जो है तो कुल विद्यार्थी जो है तो उनकी संख्या आ जाएगी। तो यहाँ कुल विद्यार्थी बराबर लिख देंगे, कुल विद्यार्थी बराबर दोनों को हम जोड़ देंगे तो 20 प्लस अट्ठाईस तो बराबर हो जाएगा, जोड़ दीजिए तो आठ और दो दो चार, अड़तालीस आ जाएगा। अतः कुल विद्यार्थी अड़तालीस हैं। यहाँ लिख दीजिए अतः कुल विद्यार्थी कितने हैं, अड़तालीस हैं। यही आंसर हो जाएगा। अतः कुल विद्यार्थी अड़तालीस हैं। तो इस तरह से आपका प्रश्न दस जो है तो कंप्लीट होता है। I hope जो है तो आप इसे अच्छे से समझ पाए होंगे। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और फिर जो है तो आपको हम नेक्स्ट नंबर जो है तो बताते हैं। अब देखिए प्रश्न ग्यारह दिया गया है, बाईचुंग के पिताजी उसके दादाजी से छब्बीस वर्ष छोटे हैं और उससे उनतीस वर्ष बड़े हैं। यदि उन तीनों की आयु का योग एक सौ पैंतीस वर्ष है तो उनकी आयु अलग-अलग ज्ञात कीजिए। थोड़ा इस प्रश्न को अच्छे से समझिएगा क्योंकि ये कंफ्यूज करने वाला प्रश्न है। तो देखिए इसको समझिए क्या दिया है कि बाईचुंग जो है तो मान लीजिए किसी लड़के का नाम है, उसके पिताजी बाईचुंग के मतलब उस लड़के के पिताजी जो है तो उसके दादाजी से क्या है छब्बीस वर्ष छोटे हैं। उसके पिताजी की बात हो रही कि उसके दादाजी से क्या है छब्बीस वर्ष जो है तो छोटे हैं और उससे उनतीस वर्ष बड़े हैं। और बाईचुंग से जो है तो क्या है उनतीस वर्ष जो है तो बड़े हैं। यदि उन तीनों की आयु का योग कुल जो है तो एक सौ पैंतीस वर्ष है तो उनकी आयु अलग-अलग हमको ज्ञात करना है। तो यहाँ देखिए हम हल करेंगे। बाईचुंग के पिताजी उसके दादाजी से जो है तो छब्बीस वर्ष छोटे हैं और उससे उनतीस वर्ष बड़े हैं, लेकिन यहाँ बाईचुंग की जो है तो आयु नहीं दी गई है। तो लिख लेते हैं कि माना बाईचुंग, क्योंकि इसकी आयु नहीं दी गई थी, तो बाईचुंग की आयु यक्स वर्ष है, यक्स वर्ष है मान लिए। तो उसके पिताजी की आयु निकाल लेते हैं। तब बाईचुंग के पिताजी की आयु, बाईचुंग के पिताजी की आयु देखिए कितनी हो जाएगी, उसके दादाजी से 26 वर्ष छोटे हैं, मतलब बाईचुंग की आयु में हम क्या कर दें यहाँ, और क्या दिया है कि उससे 29 वर्ष बड़े हैं, मतलब बाईचुंग से 29 वर्ष बड़े हैं, तो बाईचुंग के पिताजी की आयु क्या हो जाएगी, यक्स प्लस उनतीस हो जाएगी। मैंने ऐसा क्यों लिखा, क्योंकि यहाँ दिया है कि बाईचुंग के पिताजी की पिताजी जो है तो उसके दादाजी से 26 वर्ष छोटे, लेकिन उससे क्या है 29 वर्ष बड़े हैं। तो जब बाईचुंग की आयु यक्स है तो यक्स में हम उनतीस जोड़ दिए, मतलब ये जो है तो उसके पिताजी की आयु हो गई है। अब जो है तो दादाजी की आयु लिख लेते हैं, उसके दादाजी की आयु कितनी हो जाएगी, दादाजी की आयु, बाईचुंग के दादाजी की आयु कितनी हो जाएगी, मतलब पिताजी उसके दादाजी से 26 वर्ष जो है तो छोटे हैं, मतलब ये 26 और जो है तो उसके दादाजी में जो है तो ऐड कर देना है, क्योंकि 26 साल जो है तो दादाजी से वो छोटे थे उसके पिताजी, तो इसी 26 साल जितने छोटे थे उतना जो है तो हम दादाजी की आयु में और ऐड कर देंगे। यक्स प्लस उनतीस प्लस छब्बीस, ये वर्ष लिख दीजिए यहाँ, एक्स प्लस नौ छः पंद्रह की पाँच हासिल एक दो दो चार एक पाँच, ये इतने वर्ष के हो गए, इतना हो गया। अब इसके बाद जो है तो ये दादाजी की आयु हो गई। अब प्रश्नानुसार करेंगे, क्या करेंगे, प्रश्नानुसार। तो यहाँ हम लिख लेंगे प्रश्नानुसार। प्रश्न क्या कह रहा था कि तीनों की आयु का योग 135 वर्ष, तो तीनों की आयु का योग, इसका कुल योग कर देंगे, कितना दिया है 135, ये कुल योग दिया है तीनों की आयु का। तो तीनों की आयु को जोड़ दीजिए तो यक्स, यक्स प्लस उनतीस और प्लस यक्स प्लस पचपन बराबर एक सौ पैंतीस। तो देखिए यहाँ जोड़ेंगे यक्स, एक यक्स, दो यक्स और ये तीन यक्स, तो यहाँ तीन यक्स आ जाएगा, तीन यक्स प्लस और नौ पाँच चौदह की चार हासिल एक, पाँच दो सात एक आठ, चौरासी आ गया बराबर एक सौ पैंतीस।
तो यहाँ हम यक्स का मान निकालेंगे। देखिए तो तीन यक्स बराबर तो 135 है, प्लस चौरासी को उधर जाने देंगे, पक्षांतरित करेंगे तो ये प्लस में है तो कैसे हो जाएगा माइनस में, तो यहाँ लिखेंगे 135 और ये उधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, चौरासी हो गया। तो तीन यक्स बराबर घटा देंगे, पाँच में चार घटाएंगे तो एक आएगा और तेरह में आठ घटाएंगे तो पाँच आएगा और इक्यावन आ गया इतना। तो x इक्वल आ गया इक्यावन बटे तीन, ये कट जाएगा तो सत्रह आ गया। कितना आ गया? सत्रह वर्ष। सत्रह वर्ष। ये किसकी आयु माने थे हम? यक्स जो है तो बाईचुंग की आयु। तो बाईचुंग की आयु कितनी हो गई? सत्रह वर्ष। अब पिताजी की आयु उसके लिख देते हैं, पिताजी की आयु कितनी माने थे? पिताजी की आयु माने थे x प्लस उनतीस, तो x प्लस उनतीस माने थे तो बराबर x का मान कितना आया है? सत्रह, तो सत्रह प्लस उनतीस जोड़ दीजिए इसको तो कितना हो जाएगा? ये छः हो गया, नौ सात सोलह की छः हासिल एक, दो और तीन एक चार, छियालीस वर्ष उसके पिताजी की आयु हो गई। दादाजी की आयु लिखेंगे, दादाजी की आयु, दादाजी की आयु, तो दादाजी की आयु कितनी माने थे? x प्लस पचपन माने थे, तो x प्लस पचपन बराबर हो जाएगा, x का मान सत्रह आया है, सत्रह में हम पचपन जो है तो जोड़ देंगे तो कितना आ गया? देखिए सात पाँच बारह की दो हासिल एक, पाँच एक छः एक सात, बहत्तर वर्ष आ गया। तो बाईचुंग की आयु सत्रह वर्ष, उसके पिताजी की आयु छियालीस वर्ष और उसके दादाजी की आयु बहत्तर वर्ष। तो इस प्रकार जो है तो आप इस क्वेश्चन को भी जो है तो समझ पाए होंगे और आप इसको जो है तो आंसर लिख सकते हैं, यही है। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बाद जो है तो जस्ट जो है तो आपको नेक्स्ट क्वेश्चन जो है तो बताते हैं। देखिए अब प्रश्न बारह है, पंद्रह वर्ष बाद रवि की आयु उसकी वर्तमान आयु से चार गुनी हो जाएगी, रवि की वर्तमान आयु क्या है? मान लीजिए रवि जो है तो उसकी वर्तमान आयु मान लीजिए तो देखिए क्या दिया है कि रवि जो है तो पंद्रह वर्ष बाद जो है तो उसकी जो आयु होगी, तो वर्तमान आयु मतलब आज वो जितने वर्ष का है तो पंद्रह वर्ष बाद जो है तो उसकी आयु आज के आयु का चार गुना हो जाएगी। मतलब इतनी आयु हो जाएगी कि यदि हम आज की आयु में उसकी वर्तमान आयु में जो है तो चार का गुणा कर दें तो इतना जो है तो पंद्रह वर्ष बाद जो है तो उसकी आयु हो जाएगी। तो यहाँ हम हल करते हैं तब अच्छे से ये जो है तो समझ में आएगा। तो लिख लेते हैं, माना रवि की वर्तमान आयु यक्स वर्ष है। यक्स वर्ष जो है तो उसकी आयु को हम मान लेते हैं। माना रवि की वर्तमान आयु कितनी है, यक्स वर्ष है। प्रश्नानुसार लिखेंगे, प्रश्ना
काहे नहीं?
प्रश्नानुसार लिखेंगे, पंद्रह वर्ष बाद रवि की आयु, पंद्रह वर्ष बाद रवि की आयु बराबर कितनी हो जाएगी, आज की आयु से चार गुनी हो जाएगी। मतलब वर्तमान आयु चार गुणे रवि की वर्तमान आयु, रवि की वर्तमान आयु इतनी हो जाएगी। तो, तो पंद्रह वर्ष बाद रवि की आयु बोला है तो यक्स में हम क्या करेंगे, पंद्रह जोड़ देंगे और चार गुणे रवि की वर्तमान आयु मतलब कितनी हो जाएगी, आज की वर्तमान आयु से चार गुनी हो जाएगी। तो चार का गुणा मतलब आज की आयु कितनी है यक्स, तो चार यक्स इतना हो गया। रवि की वर्तमान आयु यक्स बोला था तो चार में हम इस यक्स का गुणा करेंगे तो चार यक्स आ जाएगा। यक्स यक्स को एक तरफ कर लीजिए तो यक्स ये प्लस में इधर आएगा तो माइनस चार यक्स हो गया, ये प्लस पंद्रह उधर जाएगा बराबर के तो माइनस पंद्रह हो जाएगा। अब देखिए यक्स में चार यक्स जो है तो नहीं घटेगा, चार यक्स में यक्स घटाएंगे तो कितना आएगा तीन यक्स, क्योंकि छोटी संख्या बड़ी संख्या घट रही तो माइनस का चिन्ह आएगा, यहाँ भी माइनस पंद्रह रहेगा। तो बराबर के इस पार के उस पार के चिन्ह जो है तो कट जाते हैं। तो इम्प्लाइज तीन यक्स बराबर कितना हो गया यहाँ पंद्रह, तो यक्स बराबर, अब यक्स की वैल्यू निकालना है तो ये पंद्रह है, ये तीन जो साथ में है यक्स के तो उधर जाएगा तो बटे में चला जाएगा, तीन बचे पंद्रह, तो यक्स बराबर आ गया पाँच वर्ष।
यक्स बराबर पाँच वर्ष। अतः रवि की वर्तमान आयु पाँच वर्ष है। अतः रवि की वर्तमान आयु पाँच वर्ष है। यही जो है तो आंसर हो जाएगा। तो आई होप आप इस क्वेश्चन को भी अच्छे से समझ पाए होंगे। स्टूडेंट्स, आपको आज का वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं, और यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें, अपने सभी दोस्तों तक शेयर करें, और यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन ज़रूर दबाएं।